हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कविता और आपका KavitaGupta Food में स्वागत है। जैसे कि हम सब एकादशी के उपवास में एक टाइम सेंधा नमक खा सकते हैं, इसके लिए आज मैंने एक बेहतरीन सब्जी बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल ले लिया, एक चम्मच जीरा और लगभग दस दाना काली मिर्च। अब हम इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता जैसे ही थोड़ा कुरकुरा हो जाए, इसमें हम एक इंच अदरक और लगभग छः सात मिर्ची मिक्सर में पीस के उसका पेस्ट इसमें डालकर भूनेंगे। अब ये धीमी आंच पर भूनना शुरू हो चुका है। तो जिस मिक्सी की सहायता से हमने पीसा था, उसमें दो चम्मच पानी डालकर उसे अच्छी तरह खाली करके इसमें हम डाल देंगे। अब आई टमाटर की बारी। तो टमाटर हमने लगभग 500 ग्राम लिया है और इसे एक टमाटर का लगभग हमने आठ हिस्सा किया है। और कभी इसे धीमी आंच पे तो कभी तेज आंच पे हम लगातार भूनते रहेंगे। अब इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए ये धीरे धीरे पक रहा है। अब इसे हम लगभग एक चम्मच नमक डालेंगे, जिससे टमाटर अच्छी तरह गल जाए। जैसे ही टमाटर अच्छी तरह गलना शुरू हो जाए तो इसमें हम अब डालेंगे हरा धनिया। हरे धनिया का हमें इसे बस डंडी डालना है। अब इसको हम ढककर रख देंगे। हरा धनिया जब हम काटते हैं तो उसका पत्ती अलग कर देंगे और डंडी अलग। और टमाटर के बाद पहले हम इसमें डंडी डालेंगे, जिससे धनिया का स्वाद इसमें उभर कर आता है। तो जैसे ही अब हमने इसे धीमी आंच पे छोड़ दिया है, अब यह धीरे धीरे पक रहा है। तो अब चलिए देखते हैं कि इसका कलर कैसा हो चुका है। हाँ, इसका कलर थोड़ा बदल चुका है। अब फिर से इसको धीमी आंच पर ढक देंगे। ये प्रोसेस लगभग हमें दो से तीन बार करना है, जिससे कि टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह गल जाए। जैसे ही टमाटर का रंग बदल जाता है और वह गल जाता है, तब भी हमें अन्य सब्जी इसमें डालनी है। और सब्जियों में इसमें हमें वही यूज़ करना है जो घर में ऐसी सब्जी हो जिसे हम उपवास में यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं, जैसे कि आलू, कंद, सूरन, दूधी, कोहड़ा। जैसे कि आप जानते ही हैं कि उपवास में कोई कोई सब्जी ही यूज़ किया जाता है, तो आपको तो मालूम ही है कि कौन कौन सी सब्जी हम यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम चाहिए तो लगभग एक आध इंच नारियल का टुकड़ा भी पीस कर डाल सकते हैं। वो आपकी पसंद के ऊपर है कि आपको पसंद आ रहा है कि नहीं।
जैसे कि
आप सब जानते ही हैं, जब हम टमाटर में नमक डालते हैं तो वह अच्छी तरह धीमे धीमे पकना शुरू हो जाता है। तो अब चलिए देखते हैं कि इसका कलर बदला कि नहीं। हम्म इसका रंग बदल चुका है। अब हम इसमें अन्य कंदमूल डालेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसको चलाते हुए। इसमें हम कंद डालेंगे, लाल वाला कंद, इसको कंदमूल भी कहते हैं। इसे लगभग हम एक एक इंचेस में काटेंगे। इसके बाद हम इसमें दूध भी डालेंगे। सबका लगभग एक ही समान कटिंग है। दूधी के बाद हमने इसमें डाल दिया पंपकिन और पंपकिन के बाद हमने इसमें डाल दिया सूरन, जिसकी मात्रा बहुत ज़्यादा है। अब मैं, हमने टमाटर तो अच्छे से भूजा ही था। अब इसमें हमें यह सारी सब्ज़ियाँ अच्छे से गैस को, गैस का फ्लेम जरा आप तेज कर लीजिए और अच्छे से इसे भूजते जाइए भूजते जाइए। इसे आप जब अच्छे से भूजते रहेंगे तो यह धीरे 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 पक जाएगा। जैसे कि आप सब जानते हैं, हम यह सब्ज़ी सिंघोड़ा के पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। सिंघोड़ा मतलब सिंघाड़ा। अगर आपको सिंघाड़े की पूरी रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का पता चले और आप कमेंट में यह ज़रूर लिखें कि आपको यह सब्ज़ी कैसी लगी। तो आगे मैं ऐसे ही उपवास वाले नए नए वीडियो लाती रहूँगी और ज़रूरी नहीं है कि यह बस एकादशी में ही खा सकते हैं, ये आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। अब इसका स्वाद और बढ़ाने के लिए इसमें हम कुछ टुकड़े नारियल के पीस कर डालेंगे, वो भी मिक्सर की सहायता से। नारियल पीसने से पहले हम मिक्सर में एक नींबू निचोड़कर डाल लेंगे, जिससे मिक्सचर अच्छी तरह पीसकर तैयार हो जाए। अब हमें क्या करना है, एक कुकर लेना है और हमने कढ़ाई में जितना भी सब्ज़ी भूना है उसे पूरा का पूरे खाली कर देना है और हमें अलग से थोड़ा पानी गरम गरम करके रखना है, उस इसमें डालना है, जिससे यह अच्छी तरह पके। अब हम कुकर का सीटी लगाकर रख देंगे, जिसमें सारी की सारी सब्ज़ियाँ अच्छी तरह पक जाए।
एक कुकर दूसरी तरफ़ चढ़ा दिया है चूल्हे पर। अब हम इस पर कटहल का बिया यानी फणस का बिया फ्राई करेंगे, जिससे हम उपवास में खा सकते हैं।
तो चलिए हमने तवे पे तेल डाल दिया। अब इसके ऊपर हम धीरे धीरे कटहल का बिया अच्छी तरह रख देंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालना ज़रूरी है, जिससे यह अच्छी तरह पकता रहेगा। तो कभी इसको इस तरफ़ तो कभी उस तरफ़ पलट पलट कर सेकते रहिए और इसे धीमी आंच पर पकाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये आधा कच्चा और आधा पक्का रह जाता है, इसलिए इसे धीमी आंच पर ही पकाएँ। यह बिया बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम कुरकुरा कुरकुरा। तो चलिए इसको ढककर रख देते हैं। अब जैसे हम इसे खोलते हैं तो यह देखने में अब थोड़ा रंग बदला बदला सा नज़र आ रहा है। आपने देखा ना? लेकिन अभी यह पका नहीं है, इसलिए हम इसे फिर से देखेंगे। हम्म अब ये पक चुका है अच्छी तरह से। तो चलिए अब इसे हम ढक के रख देते हैं कुछ समय के लिए। दूसरी तरफ़ हमारा कुकर में जो हमने सब्ज़ी बनाई है वो भी पक रहा है। उसको हमें दो सीटी तेज आँच पर सीटी बजाना है और दो सीटी धीमी आँच पर सीटी बजाना है। तो चलिए अब हमारा तैयार हो गया सब्ज़ी। ये देखिए कितना सुनहरा कलर है इसका। तो इसके ऊपर हम हरी धनिया से गार्निश कर लेंगे और ये कटहल का बिया। तो देखिए हमारा उपवास का भोजन तैयार है। तो चलिए आप भी बनाकर खाइए गर्मा गर्म परोसिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।